धारा तीन सौ सत्तर को लेकर पाकिस्तान के रक्षा मंत्री ख्वाजा हाफिज के द्वारा दिए गए बयान पर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव और केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान भड़क उठे हैं। उन्होंने पाकिस्तान के मंत्री के साथ साथ कांग्रेस और राहुल गांधी को जमकर आड़े हाथों लिया। देखिए खास रिपोर्ट। पाकिस्तान के रक्षा मंत्री के बयान से हिंदुस्तान में बवाल। धारा तीन सौ सत्तर को लेकर पाक मंत्री ने खड़ा कर दिया बवाल। कांग्रेस पर भड़क उठे सीएम मोहन और शिवराज। पाकिस्तान और कांग्रेस के रिश्तों को लेकर फिर खड़े हुए सवाल। JituPatwari बोले, पाक की हैसियत नहीं, वो भारत के मामले में टिप्पणी करे। जम्मू कश्मीर में जारी विधानसभा चुनाव के बीच पाकिस्तान के रक्षा मंत्री के बयान से बवाल मचा हुआ है। दरअसल पाकिस्तानी रक्षा मंत्री ख्वाजा हाफिज ने तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए के मुद्दे पर कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस का समर्थन किया। ऐसे में भाजपा के नेता कांग्रेस पर जमकर निशाना साध रहे हैं। मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि पाकिस्तान के रक्षा मंत्री के बयान से ये सिद्ध हो गया है कि पाकिस्तान, कांग्रेस और जे के एन सी के सुरताल एक ही हैं। वो बोले कि कांग्रेस का हाथ पाकिस्तान के साथ है।
पाकिस्तान के रक्षा मंत्री के बयान से ये सिद्ध हो गया है कि पाकिस्तान और कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस के सुर भी एक है, ताल भी एक है, इरादे भी एक है, एजेंडा भी एक है। और इसलिए राहुल गांधी जी बार बार राष्ट्र विरोधी बयान देते रहते हैं, सर्जिकल स्ट्राइक के सबूत मांगते हैं, एयर स्ट्राइक के सबूत मांगते हैं, सेना के बारे में आपत्तिजनक बातें करते हैं। कांग्रेस के और भी नेता इस तरह की बातें करते हैं। ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कि राहुल की कांग्रेस आज पाकिस्तान के साथ खड़ी है, कांग्रेस का हाथ पाकिस्तान के साथ। लेकिन पाकिस्तान भी ये जान ले और कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस भी, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। ना तीन सौ सत्तर खत्म होगी, ना आतंकवाद बचेगा,
वहीं मुख्यमंत्री मोहन यादव ने ये तक सवाल उठा दिया कि कहीं कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस का गठबंधन पाकिस्तान ने तो नहीं किया। आइए जानते हैं सीएम मोहन यादव ने इस मामले में और कुछ क्या कहा है।
आज तो गजब हो गया। पाकिस्तान के रक्षा मंत्री भारत के अंदर धारा तीन सौ सत्तर जम्मू कश्मीर की हटाने के मसले पर, पैंतीस ए के हटाने के मसले पर खुलकर के कह रहे हैं कि पाकिस्तान की, कांग्रेस की, नेशनल कॉन्फ्रेंस की एक राय इस मसले पर, तो क्या ये गठबंधन पाकिस्तान ने कराया? इस बात के लिए कांग्रेस अध्यक्ष राष्ट्रीय स्तर पर अपनी बात स्पष्ट करे। ये घोर निंदनीय बात है कि पाकिस्तान के एजेंडों को अगर कांग्रेस लागू कर रही है तो ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण होगा। जम्मू कश्मीर के अंदर जिस प्रकार से शांतिपूर्ण तरीके से चुनाव हुए हैं, लेकिन आज भी ये दंश अगर सामने आ रहा है जो पाकिस्तान से हमने आज़ादी के बाद से इस मुद्दे को लेकर के जनसंघ के ज़माने से भारतीय जनता पार्टी और हमारी पूर्ववर्ती संगठन ने इस बात को रखा था कि धारा तीन सौ सत्तर ये कलंक है, और वो जब पूरे देश के सामने एक हट करके आज वो सामान्य राज्यों की श्रेणी में खड़ा हुआ है, तो केवल चुनावी राजनीति के कारण से देश विरोधियों से हाथ मिलाना, देश के दुश्मनों से हाथ मिलाना, ये शर्म की बात है। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष को इस पूरे घटनाक्रम पे माफी मांगना चाहिए और पाकिस्तान को कठोर शब्दों में जवाब देना चाहिए कि वो देश के उनके हालात वही निपट ले। लेकिन अब ये कांग्रेस के ऊपर है, कांग्रेस के इस स्टेप के मामले में और कांग्रेस के नेशनल कॉन्फ्रेंस से गठबंधन के मामले में अब ये प्रूव हो गया है कि कांग्रेस पाकिस्तान के एजेंडों को आगे बढ़ा रही है।
वहीं बीजेपी नेताओं के बढ़ते जुबानी हमले के बाद पीसीसी चीफ JituPatwari ने कांग्रेस का बचाव करते हुए कहा कि पाकिस्तान की हैसियत नहीं है कि वो भारत के मामले में कोई टिप्पणी करे।
वो उसका देश का देखे यार।
पाकिस्तान की हैसियत नहीं है कि भारत के मामलों में कोई टिप्पणी करे। कांग्रेस पार्टी देश के संविधान के साथ उसके मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए कश्मीर की आवाम ने इतना भारी बहुमत दिया, इसलिए कि उनको भारत के संविधान से प्यार है, भारत के राजनीतिक लोगों से प्यार है। सारे राजनीतिक दल किसी भी दल का हो, वो भारत का राजनीतिक दल कश्मीर को लेकर चिंतित होता है, पक्ष विपक्ष रखता है। पाकिस्तान की क्या हैसियत जो भारत के ए, मामलों में पड़े।
दरअसल पाकिस्तान के रक्षा मंत्री ख्वाजा हाफिज ने कहा था कि हम आर्टिकल तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए की बहाली पर एकमत हैं। पाकिस्तान के रक्षा मंत्री ने यह भी दावा किया है कि अगर नेशनल कॉन्फ्रेंस कांग्रेस गठबंधन जम्मू कश्मीर में सत्ता में आता है तो आर्टिकल तीन सौ सत्तर वापस आ सकता है, जिसे लेकर अब कांग्रेस एक बार फिर पाकिस्तान के साथ अपने रिश्ते को लेकर बीजेपी के निशाने पर है। Bureau report, M P news, Bhopal.